पचहत्तर परसेंट से ज्यादा लुढ़क गया अडानी का यह शेयर, थम नहीं रही गिरावट। हिंडनबर्ग रिसर्च की रिपोर्ट आने के बाद से अडानी ग्रुप के शेयरों को तगड़ा झटका लगा है। अडानी ग्रुप के स्टॉक्स की मार्केट वैल्यू 132 बिलियन डॉलर से ज्यादा घट गई है। सबसे ज्यादा नुकसान adani total gas, adani total gas के शेयरों को हुआ है। 24 जनवरी को हिंडनबर्ग रिपोर्ट, हिंडनबर्ग रिपोर्ट आने के बाद से adani total gas के शेयर 75 परसेंट से अधिक गिर गए हैं। अडानी ग्रुप के शेयरों में सबसे ज्यादा नुकसान adani total gas को ही हुआ है। तीन हजार आठ सौ पचासी रुपये से नौ सौ पच्चीस रुपये पर आए adani total gas के share. Adani total gas, adani total gas के शेयर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद से करीब छिहत्तर परसेंट लुढ़क गए हैं। टोटल गैस के शेयर 24 जनवरी 2023 को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई में तीन हजार आठ सौ पचासी दशमलव चार पाँच रुपये के स्तर पर थे। कंपनी के शेयर सोमवार को बीएसई में पाँच परसेंट की गिरावट के साथ नौ सौ पच्चीस दशमलव एक शून्य रुपये पर ट्रेड कर रहे हैं। यह कंपनी के शेयरों का बावन हफ्ते का लो लेवल भी है। adani total gas के शेयरों का बावन हफ्ते का हाई लेवल तीन हजार नौ सौ अट्ठानवे दशमलव तीन पाँच रुपये है। adani total gas का मार्केट कैप घटकर एक लाख एक हजार सात सौ तैंतालीस करोड़ रुपए पहुंच गया है। अडानी ग्रीन और अडानी ट्रांसमिशन में अड़सठ परसेंट से ज्यादा की गिरावट। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद से Adani green energy, adani green energy और अडानी ट्रांसमिशन के शेयरों में भी तेज गिरावट आई है। अडानी ग्रीन एनर्जी के शेयर 24 जनवरी 2023 को बीएसई में एक हजार नौ सौ सोलह दशमलव आठ शून्य रुपये के स्तर पर थे, जो कि 20 फरवरी 2023 को बीएसई में पाँच सौ सत्तानवे दशमलव दो पाँच रुपये के स्तर पर आ गए हैं। अडानी ग्रीन एनर्जी के शेयरों का बावन हफ्ते का हाई लेवल तीन हजार पचास रुपये है। वहीं कंपनी के शेयरों का बावन हफ्ते का लो लेवल पाँच सौ इक्यानवे दशमलव एक शून्य रुपये है। अडानी ट्रांसमिशन के शेयर भी हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद से अड़सठ दशमलव दो परसेंट गिर गए हैं। कंपनी के शेयर 24 जनवरी 2023 को बीएसई में दो हजार सात सौ छप्पन दशमलव एक पाँच रुपये के स्तर पर थे। अडानी ट्रांसमिशन के शेयर 20 फरवरी 2023 को बीएसई में पाँच परसेंट की गिरावट के साथ आठ सौ तिहत्तर दशमलव नौ शून्य रुपये पर हैं। यह कंपनी के शेयरों का बावन हफ्ते का लो लेवल है। अडानी ट्रांसमिशन का बावन हफ्ते का हाई लेवल चार हजार दो सौ अड़तीस दशमलव पाँच पाँच है।